हालो फ्रेंड्स फूड एंड क्राफ्ट वित मीनू चैनल में आपका स्वागत है फ्रेंड्स आज हम यह अम्रूद बोलते हैं इसे इसकी ग्वाभा की हम आज जूस बनाने वाले हैं यह बहुतर टेस्टी बनता है और काफी अच्छा बनता है यह दो तरग कर निके देगा और दूसरा एक कट करने पर फिंक जैशा दिखता है आपको जो मिलता है उसक्य कर असंत्री update उसका ग्यात आसा जूस हम पर फोटे 말씀ेरी कंचे झीनि हम एक ग्लाज जूस बनाएंगे उसी साप से यह सारे समान हमने लिया है एक बड़े चमचीनी यह एक पीच हमने जीरा पाउडर भूना उआ जीरा पाउडर लिया है यह खाला नमक और थोड़ा निम्बू जीरा पाउडर आप्सनल है अगर आपको लगता है तो डालिए नहीं तो आप इसे इसकिप कीजिए पानी आप चिल पानी का यूज कर सकते हैं अब दम थंदा पानी लीजिए एक मिक्सर जार लेंगे और मिक्सर जार में एक अवरूड को भबा को लेंगे इसके पर्ट्स को कट करना है हमें को jij dow कोशिश कीजिए इसे छोते तुकरों में कट करके डालें ताकि ग्राव इस तरह से छोटे तुकरों में कट कर लिया है हम ने इसी में at चीनी को आड़ करना है काला नमक और थोड़ा सा पानी आड़ करेंगे और इसे अच्छा सा पीस करके रेडी कर लेना है इसे कंटिनीव नहीं चलाएंगे फ्रेंज थोड़ा चलाएंगे रोकेंगे फिर चलाएंगे रोकेंगे जिससे की इसके बीज पिसेंगे नहीं और अच ही छाज जलिए हिसे ट्यार करें एंड के आजिसरों से हमने रेड़ी करें विपसकर इस तरह का शन्रीा लेंगे में अब H क६र को झौन सब्सक्राइड को ढूर देना है दिनारे स्था गूंर से पूरे को बच गया है इसे हम्द कर लेते हैं और इसमें मुझे जितना गाड़ा चाहिए उसी साफ से इसे रखूंगे ये सही है ये जीरा डालेंगे ये अप्सिनल अपरेंट अगर आपको जीरा का टेस्क पसंद है तो डालें नहीं तो आप इसे इसकीप कीजिए दो लगता है अगर लगता है कम है तो थोड़ा पानी गाड़ा लगड़ा है तो थोड़ा पानी आड़ करेंगे इसा पीद्बू परेब कीजिए सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और ज्यादा से ज्यादा सेर कीजिए अपने फीडबैक कमेंट हमें जरूर दीजिए और बेल आइकोन दबाए जिससे मेरे आने वाली वीडियो की नॉटिफिकेशन मिल सके तो यह रेडी हो गया जूस इस तरह का एक ग्लास लेंगे और इसमें हम सर्व करेंगे बहुत ही अच्छा सा जूस रेडी हो गया हमने इसका हम रूट का जूस निकाला है देखिए काफी अच्छा सा रेडी हो गया है एकदम गाड़ा और बहुत टेस्टी बनाया फ्रेंड इससे जरूर जरूर ट्राई कीज़े और अपने फीडबेक हमें देते रहिए इसमें आइस क्यूब डालेंगे हमने चिल पानी का यूज नहीं किया है आइस क्यूब डालके ही इसे हम अच्छा सा रेडी करेंगे अगर श्ट्रो है तो आप श्ट्रो के साथ सर्थ कीज़े नहीं तो बीना श्ट्रो का भी आप सर्थ कीज़े काफी अच्छा बनेगा और बहुत टेस्टी बनाया इतने फीडबेक कमेंट हमें देते रहे हैं देखें कितना अच्छा यमी साथ जूस बन करके रिडी हो गया तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो के साथ थैंक यू सबस्ट करके तेज्द दो गया है